नमस्कार, hello and welcome to the Legal Observer. मेरा नाम है Manoj Rastogi और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel. भारत राष्ट्र समिति BRS के चंद्रशेखर राव जो वहाँ मुख्यमंत्री होते थे, उनकी बेटी K Kavitha, उन्हें आज सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई और ED यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट और उसके जो वकील हैं S V Raju, additional solicitor general India के, जो ED और सीबीआई पीएमएलए के सारे मामलों में सरकार की तरफ से पेश होते रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। लगातार संजय सिंह, मनीष सिसोदिया, अरविंद केजरीवाल, इन तमाम नेताओं को जो सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली, उसमें एस वी राजू साहब को जो फटकार पड़ी है उसका सिलसिला लगातार जारी है। तो वीडियो में हम आपको पूरी बातें बताते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फ़ौरन कीजिए और पूरी वीडियो देखिए समझने के लिए कि किस तरीके से एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ने ED, सीबीआई की जो दलीलें हैं, जो उनकी क्रेडिबिलिटी है, उसको तार-तार कर दिया है इस मामले में। मतलब कमाल ये है कि एस वी राजू साहब के चेहरे पे शिकन नहीं है भाई साहब। चाहे सुप्रीम कोर्ट जितनी मर्जी बेइज्जती कर दे, फटकार लगा दे, आ, मतलब क्या ना करे। जब K Kavitha की जमानत का मामला आज सामने आया तो राजू साहब ने पहले तो ये बोला कि ये फॉर्मेट कर चुकी हैं, इन्होंने अपने फ़ोन को फॉर्मेट करके सबूतों को मिटाने की कोशिश की। तो सुप्रीम कोर्ट में इस बात पर भी मुकुल रोहतगी जो Kavitha की तरफ से, K Kavitha की तरफ से बहस कर रहे थे, पेश हुए थे, उन्होंने उनका बचाव किया कि ये ये कोई ऐसी बात नहीं है, कोई भी अपने फ़ोन को फॉर्मेट कर सकता है, उसको उसके रिकॉर्ड को आगे पीछे करता है। और judge साहब ने भी कहा कि विश्वनाथन जी ने कि मैं भी इतने सारे मैसेज आते हैं तो उसको डिलीट करता हूँ, वरना तो वो फ़ोन को चलाना मुश्किल हो जाए, और एक फ़ोन नहीं होता, कई फ़ोन होते हैं। तो इन्होंने कहा मुकुल रोहतगी ने कि इन्होंने अपना फ़ोन नष्ट नहीं किया, इन्होंने अपने किसी सर्वेंट को दे दिया था। तो राजू साहब ने कहा कि अच्छा आईफोन दे दिया। उन्होंने कहा भाई क्या मर्जी, मतलब उनकी मर्जी, वो किसी को भी कुछ करें तो प्राइवेट हुआ है, लोग दो दो तीन तीन फ़ोन रखते हैं, खुद हमारे पास दो फ़ोन है, एक अपना पर्सनल एक दूसरा। तो इसके आधार पर आप कैसे कह सकते हैं फॉर्मेट किया अगर किसी ने तो लोग करते हैं, चेंज करते हैं, इससे कैसे साबित होगा? केवल यही सबूत है या और भी कोई सबूत है उनके इन्वॉल्व होने का? सिट्टी पिट्टी को कुछ नहीं था राजू साहब के पास, कोई और दलील नहीं दे पाए, कोई और रिकवरी कुछ हुई नहीं है। आपने पंद्रह मार्च को पूरे दिन रेड की, आठ घंटे हैदराबाद में क्या निकला? सौ करोड़ की आप बात कर रहे हो कि इनके कहने पे दिया। अरुण पिल्लई बिजनेसमैन जिसका वो इसमें हवाला दिया है, उसका भी सब जिक्र आया इसमें, उसकी भी बातचीत निकली कि भाई बताओ, बुच्ची बाबू का भी जिक्र आया तो उसको ये कह रहे हैं कि बुच्ची बाबू को उन्होंने पूछा भाई इनको क्यों नहीं आपने बनाया, तो कहने लगे नहीं साहब, इनको हमने इसलिए शामिल नहीं किया क्योंकि ये इनका पीएमएलए में कोई इन्वॉल्वमेंट था। उन्होंने कहा आप ये बात मत कहिए, ये गवई साहब ने कहा वो भी कंडुइट हैं। आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा है कि वो कंडुइट हैं, वही लिंक थे, उनके जरिए ही हुआ। विजय नायर, बुच्ची बाबू, मंगुटा रेड्डी, शरद रेड्डी, तो आप अपनी कन्वीनियंस से जिसको मर्जी चाहे छोड़ दीजिए, जिसको मर्जी पिक कर लीजिए, ये तो नहीं चलेगा। This will not happen, ये नहीं हो पाएगा, ये उन्होंने कहा। और निष्पक्षता वाले मामले पे इतना बड़ा सवालिया निशान लगाया कि आदमी इतनी बात अगर सुप्रीम कोर्ट कहे तो चुल्लू भर पानी में डूब मरने के अलावा क्या बचता है। Justice Bhushan Gavai, B R Gavai और जस्टिस के वी विश्वनाथ की इस बेंच के सामने था मामला। लोगों को उम्मीद थी क्योंकि उससे पहले ही मनीष सिसोदिया के मामले में, संजय सिंह के मामले में, अरविंद केजरीवाल को जो अंतरिम राहत मिली उस मामले में जिस तरह की बातें सामने आई, जो सारी दलीलें सामने आई कि चार सौ सत्तानवे करीब, तिरानवे के करीब गवाह हैं, लाखों, पचासों, पचास हज़ार लाख, अलग अलग, मतलब अभियुक्त के हिसाब से अलग अलग चार्जशीट है। सबसे ज़्यादा तो अरविंद केजरीवाल के मामले में है, मनीष सिसोदिया के मामले में है, कविता के मामले में, K kavitha जी के मामले में जो है वो एमएलसी है फिलहाल, वो वहाँ तेलंगाना में, इनके मामले में, और इनको भी main accused, main kingpin, mastermind, ये सब इनके बारे में भी कहा गया था। पाँच महीने से K kavitha जी हिरासत में रही। ग्यारह मार्च को इनको हैदराबाद से गिरफ्तार किया, उसके बाद दिल्ली में इनको अप्रैल में, शायद पंद्रह मार्च को किया, ग्यारह अप्रैल को इनको दिल्ली में सीबीआई ने कस्टडी में ले लिया था। यहाँ पर अ, मतलब एक गिरफ्तारी एक तरह से कह लीजिए जेल में ही थी तब से। और इनकी जमानत की याचिका खारिज होने के बाद हाई कोर्ट गई। हाई कोर्ट में जुलाई में लगाई थी इन्होंने, जस्टिस स्वर्णकांता शर्मा जी की सिंगल बेंच के सामने थी। और सेक्शन 45 जो बहुत चर्चा में है प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग की, उसमें प्रावधान भी है कि यदि एक्यूज महिला है तो उसके लिए एक स्पेशल है, ट्विन कंडीशन का जो शिकंजा है वो महिला के मामले में रिलैक्स किया गया है। तो उसके तहत इनकी बेल की एप्लीकेशन लगाई थी। लेकिन स्वर्णकांता जी ने, जो हाई कोर्ट की जस्टिस है दिल्ली हाई कोर्ट की, उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो एंटाइटल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इलीट है, पढ़ी लिखी है, सोफिस्टिकेटेड है, पावरफुल है। साथ में उन्होंने इतनी रियायत की थी कि इनका कंट्रीब्यूशन, इनको समाज को जो कंट्रीब्यूट किया है, सोसाइटी को, राजनीति के थ्रू, वो बड़ा अच्छा है, ये भी उन्होंने लिखा। लेकिन चूंकि ये इलीट है, चूंकि ये एजुकेटेड है, चूंकि ये प्रिविलेज्ड है, उनके हिसाब से हाई कोर्ट की जो जज साहिबा हैं, लर्नेड जज, उन्होंने कहा कि इन्हें के ये हकदार नहीं है इस रियायत की सेक्शन 45 में। तो आज उस दलील, उस जजमेंट या उसको बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। और राजू साहब ने जो भी बातें कही, राजू साहब अगर आप फॉलो कर रहे हैं इस पूरे मामले को, तो अनफॉर्चुनेटली राजू साहब भी उस एजेंसी का एक ऐसा कुरूप, ऐसा विद्रूप चेहरा बन के आए हैं। जो शब्द सुप्रीम कोर्ट ने इस्तेमाल किया हाई कोर्ट के उस जजमेंट को खारिज करते हुए और कविता जी को जमानत देते हुए, वो था विकृत, परवर्सिव। ये बड़ा प्रिय शब्द है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का, सीबीआई का, क्योंकि जब अरविंद केजरीवाल जी को ट्रायल कोर्ट से, न्याय बिंदु जी की कोर्ट से जब मिला था, जब उन्हें राहत मिली थी जमानत की, और उसमें उन्होंने कहा था कि ED बायस से काम करे, जो कि कंफर्म हो रहा है। अब आज सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने वो शब्द तो इस्तेमाल नहीं किया बायस का, लेकिन कोई कसर नहीं छोड़ी। ये बेंच क्या कह रही है जस्टिस गवई और जस्टिस विश्वनाथन की, कि आप अभियोजन यानी प्रोसिक्यूशन को फेयर होना चाहिए, प्रोसिक्यूशन को फेयर यानी न्यायोचित होना चाहिए। आप किसी को भी पिक एंड चूज नहीं कर सकते कि आपकी मर्जी आई इसको उठा लिया, आपकी मर्जी आई इसको छोड़ दिया। और उन्होंने कंडक्ट पे जो बातें की हैं वो पर्यायवाची हैं, वो उस बायस का, जो बायस की बात न्याय बिंदु जी ने की थी उसी को कंफर्म कर रही है। लेकिन व्यवस्था का देखिए क्या मजाक उड़ रहा है, कैसे मखौल उड़ रहा है। ये बात उन्होंने कही कि आप अपनी सुविधा के हिसाब से जब चाहें तब जैसे कर लेंगे, ऐसे नहीं चलेगा। आप जमानत के मामले में इतनी लंबी लंबी बहस जैसे ट्रायल ही हो रहा हो, और उसके बाद फिर आप कोर्ट से उम्मीद करें, जब ऑर्डर लिखवा रही हो कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, तो उससे उम्मीद करें, उससे दरख्वास्त करें, इंटरप्ट करें बीच में कि साहब ये मत लिखिएगा, अब मेरिट पे कोई कमेंट मत कीजिए, ऑब्जर्वेशन मत डालिए, रिकॉर्ड पे आ जाएगा तो मान लो सबको खुल जाएगा रास्ता। कमाल है, ये हालत आ गई है। और जज साहब को बोलना पड़ा इस बेंच को कि भाई हमें ऑर्डर तो पूरा कर लेने दो, उसके बाद बताना कि हम कॉन्ट्रडिक्टरी या कॉन्फ्लिक्टिंग ऑर्डर कर रहे हैं कि नहीं। उन्होंने बात पकड़ ली कि भाई कविता जी के कविता जी पाँच महीने से जेल में है, पाँच महीने से उनको आपने बंद कर रखा, क्या सबूत है आपके पास, क्यों ना, क्यों विरोध कर रहे हैं आप जमानत का, उनके बताइए। और जबकि उसी मामले में मिल चुकी है मनीष सिसोदिया को, उसी मामले में संजय सिंह को मिल चुकी है, वही सारे तर्क हैं, वही सारे आधार हैं, वही गवाह हैं, वही मंगूटा रेड्डी हैं, वही बुच्ची बाबू हैं, ठीक है। और जिसके, जिस अप्रूवर को, जिस अप्रूवर को इन्होंने विटनेस बनाया है, उस पर भी आज उन्होंने अच्छी खासी चोट की इस बेंच ने कि भाई आप किस तरह से कर रहे हो प्रोसिक्यूशन। जो आदमी अप्रूवर है, जो खुद को, जिसने खुद को दोषी मान लिया है क्या है, उसको आप विटनेस के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी गवाही के आधार पर आप कह रहे हो। और उस मामले में तो आपको मालूम है कि वो दलील तो पहले ही खारिज हो चुकी है, खारिज हो चुकी है कि मनीष सिसोदिया को उसी में मिल गई, फिर भी आप ये करे जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि आपको कुछ तो होनी चाहिए अदालत के समय की कि आप इतनी लंबी लंबी बहस करेंगे तो दिन भर में एक सुप्रीम कोर्ट के बाद क्या होगा, दिन में एक या दो जमानत से ज़्यादा की बात ही नहीं कर पाएगा, पूरा टाइम तो इसी में खर्च हो जाएगा। अरे भाई ये कोई ट्रायल थोड़ी हो रहा है, आपको कुछ तो होना चाहिए। अब आपकी जांच पूरी हो चुकी है, आप चार्जशीट दाखिल कर चुके हैं, जो एक्यूज्ड है वो आपके पास पाँच महीने से, और अभी ट्रायल, ट्रायल शुरू होने के और कंप्लीट होने के दूर दूर तक कोई आसार नहीं है। ये बात ऑर्डर में लिखी है जज साहब ने, इस बेंच ने, कि ट्रायल कंप्लीट होने के दूर दूर तक आसार नहीं है। तो ऐसे में आप किस आधार पर बेल की विरोध कर रहे हैं? उन्होंने कहा कि ये अदालत, इसी कोर्ट ने कितनी बार कहा है कि भाई अंडर ट्रायल या प्री ट्रायल कस्टडी को सजा के तौर पर इजाज़त नहीं दी जा सकती। इतनी सी बात समझ नहीं आ रही इनको कि संविधान में लिखा हुआ है, आर्टिकल 21 में लिखा व्यक्ति की स्वतंत्रता का मामला है और उससे क्या खतरा है। आप नोट कर रहे हैं कि वो रूटेड हैं, समाज में उनकी जड़ें हैं, अच्छे बड़े परिवार से हैं, कि मतलब एक संवैधानिक यानी कि एमएलसी के पोजीशन पर हैं, तो भागने का खतरा नहीं है। जो बेल का ग्राउंड है वो सारे फुलफिल हो रहे हैं, किस चीज़ का खतरा है? कौन से गवाह को इन्फ्लुएंस कर देंगे? उन्होंने बोला कि साहब ये इन्होंने इस गवाह को वो कर दिया, प्रभावित कर दिया, उन्होंने कहा कैसे कर दिया, तो इन्होंने दलीलें दी, उन्होंने फिर उसमें कमी निकाली। जैसे ही जज साहब ने उसमें कमी निकाली तो ये फंसे, और जब इनको नजर आया तो कहा सब ये ऑर्डर में मत लिखवाइए, आप ये मत लिखिएगा वरना सबके लिए सबके ऊपर लागू हो जाएगा ये, तो आप अगर ऐसे जमानत दे देंगे तो। उन्होंने कहा कि देखो फिर आपके जो हम आपको वार्निंग दे रहे हैं, ये जस्टिस गवई के विश्वनाथन जी के वर्ड हैं कि we are warning you mister Raju, अगर आप आर्ग्यू करेंगे, क्यों आप मेरिट की बात कर रहे हैं बेल में, या तो आप मेरिट की बात ना करें, आप अपनी पोजीशन लीजिए, बताइए, और किस घर उस पर आधार पर बताएंगे, किस आधार पर बताएंगे, कोई आधार तो देंगे ना। आप जो कागज़ साइट कर रहे हैं, जो कहानी बता रहे हैं, तो उसको तो अदालत देखेगी ना। फिर वो उसमें बोले बोले भी ना और लिखे भी ना। उन्होंने कहा कि ये जो जजमेंट है जिसकी बात आप कर रहे हैं, जिसकी आड़ आप ले रहे हैं सिंगल बेंच की, हाई कोर्ट की, दिल्ली हाई कोर्ट की, अगर इसको कानून बन गया, क्योंकि हाई कोर्ट जज ने लिख दिया तो कानून हो गया, सुप्रीम कोर्ट जज ने लिख दिया ऑर्डर में तो कानून हो गया। उन्होंने कहा इसके आधार पर तो किसी महिला को दिल्ली की अदालतों में तो कम से कम जमानत ही मिलने से रही जो पढ़ी लिखी हो। यानी कि कानून में संविधान बराबर का अधिकार देता है, तो एक पढ़ी लिखी महिला, वो एमपी हो, एमएलए हो या कोई और हो, और एक दूसरी आम महिला, आम व्यक्ति, उसके अधिकार तो बराबर हैं, उनके अधिकारों में कैसे परिवर्तन आ जाएगा? तो उसको कैसे ये कह सकती है कि चूंकि ये प्रिविलेज्ड है, चूंकि ये एजुकेटेड है, चूंकि ये सोफिस्टिकेटेड है, इसलिए इनको जमानत का अधिकार नहीं है। तो उन्होंने कहा कि अगर हम इसको खारिज नहीं करेंगे तो ये कानून तो दिल्ली की अदालतों में लागू हो जाएगा ना, किसी पढ़ी लिखी महिला को तो फिर बेल मिलने से रही, इसलिए तो गलत है। ये justice B R Gavai, justice K Viswanathan को कहना पड़ा, स्थापित करना पड़ा, और उसके बाद उन्होंने तीनों चीज़ें उनकी जो थी खारिज कर दी, चाहे वो बुची बाबू की बात हो गवाह की, उसको भी उन्होंने सुना दिया, उसकी भी उन्होंने कमी निकाल दी कि आपने इनको कैसे बनाया, आप जिस तरीके से सेलेक्टिवली आप काम कर रहे हैं, किसके इशारे पर कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ये रेफरेंस, ये इन्फ्रेंस जनता को हमें निकालना है। दिख रही है साफ साफ चीज़ें नजर आ रही है, एक एक करके सारे जो टूट रहे हैं ना, एक एक करके नाखून टूट रहे हैं, पंजे टूट रहे हैं, सारे सब खत्म कर रही है सुप्रीम कोर्ट। अब बारी इसके बाद अरविंद केजरीवाल की है, जबरदस्ती टाले जा रहे हैं, कभी ये नुक्ता, कभी वो नुक्ता, कभी ये टाइम मांग लो, कभी वो टाइम मांग लो। तो फिलहाल राहत की बात यह कि K Kavitha जी को तो इस मामले में जमानत मिल गई है। दोनों मामले में, ED सीबीआई दोनों के मामले में जमानत मिल गई है। दस दस लाख रुपए के बॉन्ड उनको दोनों उसमें भरने के लिए कहा है और वही शर्त है कि अपना पासपोर्ट जमा कराइए, आप किसी गवाह को प्रभावित नहीं करेंगे, इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं करेंगे और संबंधित उसके सामने पेशी होगी, जो बहुत रूटीन मतलब शर्तें होती हैं, उन शर्तों के साथ उनको जमानत मिल गई है। और ED को एक बार फिर, अब फटकार शब्द तो उनके लिए मतलब ऐसा स्वाभाविक सा शब्द हो गया है, एक रेगुलर सा शब्द हो गया है कि उसकी ED को तो कोई चिंता या परवाह दिखाई देती नहीं है। मुकुल रोहतगी जी इस बार पेश हुए थे फॉर अ चेंज K Kavitha की तरफ से, और उन्होंने वो सारी दलीलें जो आम तौर पे हम सुनने के आदी हो गए थे अभिषेक मनु सिंघवी जी के, वो भी थे, लेकिन वो दूसरी अदालत के सामने थे। जस्टिस एस वी एन भट्टी और ऋषिकेश रॉय की आज ही जो विजय नायर आम आदमी पार्टी के कम्युनिकेशन हेड रहे हैं, उनकी जमानत का मामला भी आज आया था और 21 महीने से वो आदमी, 21 महीने से, सोचिए 21 महीने से वो जेल में है, तो उसका मामला भी आज गया था। अभिषेक मनु सिंघवी प्रेजेंट कर रहे थे उनको उस दूसरी बेंच के सामने अदालत बेल के लिए, और वहाँ ED की तरफ से उन्होंने होशियारी करके कि साहब हमको, वहाँ भी बहुत होशियारी करने की कोशिश की, मतलब ऐसे अदालत को, सुप्रीम कोर्ट को तो ऐसे लेते हैं टेकन फॉर ग्रांटेड मिसलीड करके कि साहब हमको अभी मिला है, ये तो पहली इसमें जब आप दिया रिटर्नेबल नोटिस है पहला है, तो हमें थोड़ा सा समय दे दीजिए, हम इसको अगले हफ्ते का समय दे दीजिए। तो इन्होंने विरोध किया अभिषेक मनु सिंघवी ने कि भाई इकतीस जुलाई को तुम्हारा वकालतनामा आया, तुम कैसे कह रहे हो। फिर उस बेंच ने ऋषिकेश रॉय, जस्टिस ऋषिकेश रॉय और एस वी एन भट्टी की बेंच ने पूछा उनसे कि आप डेट बताइए, ये मत कहिए रिसेंटली मिला है, how can you say recently, बताइए डेट। तो भाई साहब डेट नहीं बोली गई कि मैं देख के बताऊंगा। उन्होंने कहा this is a good right answer, this is a fair answer, आप इस तरह की अनफेयर बात मत कीजिए कि आपको भी मिला है, आप कैसे कह सकते हैं। तब उन्होंने कहा कि नहीं साहब मुझे बस एक हफ्ते का ही टाइम दे दीजिए, मैं अगले हफ्ते इसको करूँगा। संभवतः चूंकि राजू साहब यहाँ थे, वो स्टार उनके जो एडवोकेट है वो तो राजू हैं, तो मेरा अपना अंदाज़ा है, हमारा अपना अंदाज़ा लीगल ऑब्जर्वर का कि इसीलिए वहाँ टाइम बाई आउट किया था ताकि राजू साहब वहाँ पर हुकूमत को राजू साहब के अलावा किसी पर या तुषार मेहता, यही दो नाम है जिनके ऊपर उनको भरोसा है। तो उस बेंच ने ये कहा कि रिलक्टेंटली हम मजबूरी में एक हफ्ते का समय दे रहे हैं, लेकिन ये ठीक नहीं है, उचित नहीं है जिस तरह से आप कर रहे हैं, आपको फेयर, तो ये जो फेयर शब्द है ना, जो गायब हो गया है, गुमशुदा है, लापता है इस हुकूमत के मामले में, यहाँ फेयर हिज मास्टर वॉइस है, उनकी मर्जी है, वही फेयर है, बाकी सब कुछ अनफेयर है। जो वो ठीक है, जो वो समझे, जो वो चाहे, वही फेयर है, उसी की अदालतों के अंदर वो चल रही है। बहरहाल कितना लंबा चलेगी ये, एक एक करके आ रही है ना, तो देर है अंधेर नहीं है, और ये अच्छी बात है सुप्रीम कोर्ट की। बस अब इसमें इतना बाकी है कि ये जो बार बार हम लोग सुनते हैं कि ये गलत हो रहा है, ये ठीक नहीं हो रहा है, उसमें एक आध दो को, एक आध दो ऐसे अधिकारियों को सजा हो जाए, एक आध दो ऐसे अधिकारियों को ऐसा सख्त वो मिले जो हुकूमत के इशारे पर अपनी ड्यूटी ठीक से ना करते हो, अपना कर्तव्य ठीक से ना निभाते हो, और फिर जिस जांच एजेंसियों के कंडक्ट की उन्होंने बात की कि हम कैसे ना लिखें उनके कंडक्ट को, उनके कंडक्ट को कैसे ना यहाँ पर अपनी ऑब्जर्वेशन में लेकर आए, तो जब ये पता चले कि अभियोजन जानबूझकर जानबूझकर जो एक्यूज्ड है उनके साथ प्ले कर रहा है और विटनेस के उसमें देख रहे हैं कि आप अप्रूवर को आप विटनेस बना रहे हैं, उसकी बात कर रहे हैं, और जिसके घर पर, जो इस बेंच ने कहा कि जिसके घर पर K Kavitha वाले मामले में कि जिसके घर पे लेन देन हुआ, जिसको आप कह रहे हो मंगुट्टा रेड्डी को, शरद रेड्डी को, उसको आपने एक्यूज नहीं बनाया, उसको विटनेस बनाया। ये बात कही है इस बेंच ने, अंडरलाइन है, रिकॉर्ड पे है। ये है स्थिति। मतलब देश तो देख ही रहा है ना, देश को तो दिखाई दे रहा है कि क्या हो रहा है, किस तरीके से सीबीआई ED को उनकी, उनको किस तरह से इस्तेमाल किया गया, वो सारी चीजें। और अभी तो ये सिर्फ जमानत से जुड़े मामले पर बहस हुई है, लेकिन उसी में नजर आ गया है कि कुछ है नहीं, सिर्फ बनाया हुआ मामला है। वो सारी बातें जो संजय सिंह, वो सारी बातें जो अरविंद केजरीवाल, आतिशी, सौरभ भारद्वाज, मनीष सिसोदिया जो कहते थे, वो एक एक बात अब अदालत में निकलकर सामने आकर सही साबित हो रही है, क्योंकि आपके पास कोई ऐसी ठोस, कोई ऐसा ठोस सबूत, कोई ऐसी ठोस चीज़ नहीं है, सिर्फ एक बनाई हुई कहानी है। और इरादा सिर्फ एक था कि किसी तरीके से जांच के नाम पर इनको ज़्यादा से ज़्यादा वक्त तक जेल में बंद रखो, समाज की, समाज में, बाजार में, मीडिया में इनकी रेपुटेशन खंडित हो जाए, इनके रिसोर्सेस स्क्वीज हो जाएं, इनका मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाए और उसके जरिए आपको राजनीतिक लाभ मिले। क्योंकि उस वक्त, अब तो खैर तेलंगाना में हालात बदल रहे हैं, आज की राजनीति में तो अभी के चंद्रशेखर राव अब मोदी जी के करीब आते दिख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के करीब आते दिख रहे हैं, क्योंकि हालात बदल गए हैं, मामला चेंज हो गया है। तो राजनीति का ऐसा ही है, जैसा आपने देखा, अभी आपने चंपई सोरेन का देखा, कल तक विरोधी थे, आज तो चंपई सोरेन वापस आ गए और उसको एक प्राइज पोजीशन के तौर पर लिया जा रहा है, उस पर लगे हुए हैं, असम के मुख्यमंत्री लगे हुए हैं, दूसरे कई लोग लगे हुए हैं तोड़ने में, फोड़ने में। और चूंकि शिबू से हेमंत सोरेन को उस तरीके से तो आप कर नहीं पाए, उनको भी आपने अंदर किया था जमीन के एक टुकड़े के मामले में, जो कि सारा वहां पर खारिज हो गया, सारा खारिज हो गया। तो अब दूसरे तरीके से कर रहे हैं क्योंकि वहां अब चुनाव है। तो यही है राजनीति, और इस निचले स्तर पर आके गिर गई। अब अगर अभी इसी कड़ी में आप देखिए आगे आगे अभी अरविंद केजरीवाल जी का मामला है, सत्येंद्र जैन जी का मामला है, विजय नायर का हम आपको बता ही चुके हैं कि उनका मामला एक हफ्ते के लिए टल गया है और 5 सितंबर को अरविंद केजरीवाल का आना है। अभी हमें तो कोई शक नहीं है, कानून के किसी जानकार को जो स्वतंत्र है, जो निष्पक्ष है, जो फेयर है, जो कानून के राज के बारे में, कानून के रुतबे के बारे में चिंतित है, उसे संदेह नहीं है कि क्या कुछ हो रहा है। और इस इस दृष्टिकोण से हमारा मानना है कि इन लोगों को बाहर आना चाहिए। राजनीतिक तौर पे हमारा कोई इस, ना इस तरफ कुछ है ना उस तरफ कुछ है। तो इस वीडियो में इतना ही, और हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल को तत्काल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नमस्कार।